तो सब्सक्राइब कीजिए Kwid and tech solution channel को और साथ ही लेटेस्ट वीडियो के अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को पुश करना ना भूलें। Hello friends, Kwid and tech solution में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम explain करेंगे ये फ्यूल सेल्स को किस सेल में कितना फ्यूल होता है और लास्ट वाला रेड fuel सेल है उसमें कितना फ्यूल होता है। दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें कि यहाँ पर जो ट्रिप बटन को दबाते फीचर्स आते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये सब इसको explain किया था। अगर आप इनके बारे में जानना चाहते हैं तो पीछे मैंने एक वीडियो अपलोड की थी उसके बारे में, वहाँ पर उसे देख सकते हैं और ऊपर आई बटन पर भी क्लिक करके उसे देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं फ्यूल सेल्स के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये क्विड का फ्यूल टैंक का है वो 28 लीटर का है पूरा, और यहाँ पर आपको पांच सेल देखने के लिए मिलेंगे, ऑरेंज सेल्स और लास्ट वाला रेड सेल। और ये पांच सेल हैं, ये एक सेल है जो फोर लीटर का वन सेल है और जो लास्ट वाला रेड सेल है वो एट लीटर का है। मतलब कि जो ऊपर वाले पांच सेल्स हैं वो फोर फोर लीटर के, यानी कि ट्वेंटी लीटर, और लास्ट वाला जो एट वो सेल है रेड वो एट लीटर का है। तो जब फ्यूल ख़त्म होता है तो लास्ट सेल बचता है दोस्तों रेड वाला, उसमें पाँच लीटर फ्यूल जब ख़त्म हो जाएगा, बाकी सेल्स की तरह पाँच लीटर फ्यूल है वो ख़त्म हो जाएगा, लास्ट में बचेगा तीन लीटर फ्यूल। जैसे कि एट लीटर है, पाँच लीटर ख़त्म होने के बाद जो तीन लीटर बचेगा उसके बाद जो ये रेड सेल है ब्लिंक करने लगेगा, तो इससे कि आपको पता चल जाएगा कि आपकी गाड़ी का फ्यूल ख़त्म होने वाला है। और उसके बाद आपकी गाड़ी जो है चालीस पचास किलोमीटर ही चलेगी, क्योंकि उसमें सिर्फ तीन लीटर फ्यूल बचा है। तो इससे कि आप जान सकते हैं कि हमारी गाड़ी में अभी फ्यूल ख़त्म होने वाला है। जैसे कि एक तरह का हम उसे रिज़र्व मान सकते हैं कि जब वो सेलर रेड वाला ब्लिंक करने लगे तो मान लीजिए तीन लीटर जो आपके पास फ्यूल पेंडिंग है और आप जल्दी से जल्दी अपनी गाड़ी का जो फ्यूल टैंक है उसे फिल करवा लीजिए। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए। अगर आप कुछ और पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, thank you friends.